हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी दोस्त नेहा और लेकर आई हूं आपके लिए फिर से एक नई वीडियो, sociology notes की वीडियो है, जिसमें मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी प्रतिमानित अवधारणाएं। यानी कि हम जो अपने डेली बेस में जैसी भी हम चीज़ें यूज़ करते हैं उनको कहीं ना कहीं हम प्रतिमान से जोड़ते हैं, वो सारी चीज़ें आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। अगर वीडियो आपको पसंद आती है लास्ट तक वीडियो ज़रूर देखा करिए, क्योंकि बीच बीच में ऐसे बहुत सारे पॉइंट्स होते हैं जो मैं आपको क्लियरफाई करती हूँ, आपके जो आपको हेल्प करते हैं आपके एग्ज़ाम की प्रिपरेशन में, आपको पॉइंट्स को अच्छे से समझ समझने में, आप किसी और को भी अच्छे से समझा पाए, इस तरह से मैं आपको समझाने की कोशिश करती हूँ विद एग्जाम्पल। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वीडियो। तो जो लोग भी वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, welcome to my YouTube channel sociology notes, जहां पर आपको मिलती हैं बीएड नोट्स से रिलेटेड प्रॉपर वीडियोज़ और sociology notes से रिलेटेड प्रॉपर वीडियोज़। तो बहुत सारी वीडियोज़ मेरे चैनल पर अवेलेबल हैं, आप देख सकते हैं, आपको हेल्प करेंगे आपके यूजीसी नेट। अभी यूजीसी नेट का जितने लोग भी प्रिपरेशन कर रहे हैं उन सभी को मैं बताती हूँ, यूजीसी नेट के बहुत सारे वीडियोज़ मेरे चैनल पर डली हुई हैं, आपको हेल्प करेंगे आपकी सोशोलॉजी से तैयारी करने में। और कॉम्पिटिशन एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं जिसमें आपका मेन सब्जेक्ट है सोशोलॉजी, वहाँ भी आपको हेल्प करेंगी। बहुत सारे शॉर्ट क्वेश्चंस की वीडियोस बनी हुई हैं, आप यूजीसी नेट का एक फोल्डर बना हुआ है उसमें आप जाके देख सकते हैं या एग्ज़ाम्स के लिए तैयारी कर सकते हैं। और जो लोग M A B S sociology कर रहे हैं वो भी मेरे चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। और मैं बहुत सारी वीडियोज़ ऐसी हैं, मैं प्रॉपर नोट्स की अपने खुद के बनाए हुए नोट्स आपके साथ शेयर करती हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वीडियो। तो देखिए आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं, क्योंकि आप लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कोई भी ऐसा टॉपिक सोशोलॉजी से रिलेटेड जिसमें मैं आपको वीडियोस बना के अपलोड करके आपके क्वेश्चंस का निवारण करूं। वो आप मुझे कोई भी टॉपिक जो मुझसे छूट गया है, मैं उस पर वीडियो नहीं बना पाई हूँ, आप बता सकते हैं मुझे। तो देखिए आज हम करने वाले हैं प्रतिमानित विकल्प यानी कि pattern variables क्या होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम यह देखते हैं कि पार्सन्स की प्रसिद्ध पुस्तक द सोशल सिस्टम में प्रतिमानित विकल्प यानी कि पैटर्न वेरिएबल की अवधारणा प्रस्तुत की है। आपने सामाजिक व्यवस्था के दो मुख्य प्रकारों का उल्लेख किया है। नंबर वन है परंपरागत सामाजिक व्यवस्था, आधुनिक सामाजिक व्यवस्था, ठीक है। नंबर वन क्या है? परंपरागत, और दूसरी है हमारी आधुनिक सामाजिक व्यवस्था। तो हम देखते हैं कि समाज में लोगों से यह अपेक्षा की जाती है कि वे इन प्रतिमानों के अनुरूप की अनुरूप ही व्यवहार करें। मतलब जो प्रतिमान हमारे समाज में एक फिक्स कर दिए गए हैं, सारे लोग उसी के अकॉर्डिंग बिहेव करें, ठीक है। लेकिन ऐसा होना संभव नहीं है, क्योंकि हर एक इंसान अपना अपने आप को कंट्रोल तो करता है, समाज के जो नियम कानून है उनके अकॉर्डिंग कंट्रोल तो करता है, लेकिन जो उसके बिहेव हैं, जो उसका व्यवहार है, जो उसका पर्सनल बिहेवियर है, वो कहीं ना कहीं इफ़ेक्ट होता है उसके अंतरात्माओं की चीज़ों से।
लोगों से अपेक्षा की जाती है कि वे इन प्रतिमानों के अनुरूप के व्यवहार करें। जब तक लोग ऐसा करते रहते हैं तब तक समाज में स्थायित्व एक संतुलन बना रहता है, लेकिन लोग सदैव इन प्रतिमानों के अनुरूप ही व्यवहार करें यह आवश्यक नहीं है। कुछ प्रतिमान ऐसे भी होते हैं जो व्यक्ति के वास्तविक व्यवहार को प्रभावित करते हैं। इन्हें ही पार्सन्स ने प्रतिमानित विकल्प का नाम दिया है। ठीक है, जो व्यवहार जो व्यक्ति को अलग करते हैं इन चीज़ों से, वो प्रतिमान को जो पार्सन्स हैं उन्होंने प्रतिमानित विकल्प का नाम दे दिया है। तो इसमें बहुत सारे विकल्प मतलब प्रतिमानित विकल्प हैं। मैं आपको जितने एक वीडियो में जितने भी पॉसिबल है मैं बता पाऊंगी। एक है रागात्मकता बनाम रागात्मक तटस्थता, यानी कि अफेक्टिविटी वर्सेस अफेक्टिव नेचुरलिटी। इस प्रकार के विकल्प का संबंध कर्ता की आंतरिक प्रेरणाओं या आवश्यकताओं की संतुष्टि से होता है। कर्ता की आंतरिक प्रेरणाएं ही उसकी क्रियाओं को रागात्मक बनाती हैं। वेवर ने पैतृक शासक का एक उदाहरण देते हुए समझाया है कि यदि वह अधिकारियों का चुनाव करते हैं, मतलब जो पैतृक शासक होते थे हमारे पहले के टाइम में, वो कैसे चुनाव करते थे अपने अधिकारियों का, इस बात का विशेषता ध्यान रखता है कि कौन उसके ज़्यादा निकट है। मतलब कोई शासक है, अगर वो इस बात का ध्यान रखता है कि उसके कौन ज़्यादा निकट है, कौन उसके प्रति निष्ठा एवं आदर का भाव रखता है, और इस बात की ओर ध्यान देता है कि कौन उसके ज़्यादा निकट है, कौन कितनी योग्यता या क्षमता रखता है, तो उसकी इस क्रिया या निर्णय को रागात्मक कहा जाएगा। इसके विपरीत यदि वह अधिकारियों का चुनाव करते समय उनकी क्षमता या योग्यता पर ही प्रमुखतः ध्यान देता है तो उसकी क्रिया को रागात्मकता लगाव से ऊपर उठकर, रागात्मक लगाव से ऊपर उठकर यहाँ तक अपने यहाँ तक कि अपने स्वयं के जीवन को भी खतरे में डालकर युद्ध के मैदान में शत्रु का डटकर सामना करे, अपनी कर्तव्य परायणता का परिचय दे, उनका ऐसा करना रागात्मक तटस्थता के अंतर्गत आएगा। रागात्मक तटस्थता की स्थितिकर्ता को स्वयं की संतुष्टि के बजाय सामाजिक नियमों का प्रमुखता ध्यान रखने पर बल देती है। आधुनिक समाज व्यवस्था में रागात्मक तटस्थता पर विशेष जोर दिया जाता है। जैसे कि अगर मैं आपको बताऊं, अब जब हम लोग ऑफिस में या कहीं जॉब करते हैं तो वहाँ पर हम अपने बॉस के साथ हमारे जो रिलेशन है वो अच्छे बने रहे हैं, इसलिए हम उनके साथ डिनर पे या हम उनके साथ अच्छे से पेश आते हैं, हम उनकी हर एक बात को तुरंत काम उनका कर देते हैं या हम फॉलो करते हैं उनकी बातों को, या हम उनकी तारीफ़ें करते हैं, हम उनके साथ मिलजुल कर रहना चाहते हैं ताकि हमारे प्रमोशन में हमारी हेल्प हो जाए। तो एक जो बॉस है वो कई बार ये देखता है कि भाई ये बंदा ऑफिस में मेरे से अच्छा बना के रखता है, मेरे से अच्छा रहता है, तो अगर इस हिसाब से सोचता है या वो इस हिसाब से सोचता है कि नहीं किसी बंदे की जो वैल्यू है मतलब उस पोस्ट के लिए वो कितना एलिजिबिलिटी रखता है उसके अकॉर्डिंग करता है, तो रागात्मक तटस्थता का वो वहाँ पे उदाहरण दे रहा है। ठीक है, फिर नेक्स्ट आता है हमारा स्व केंद्रित बनाम समूह केंद्रित, यानी कि सेल्फ ओरिएंटेशन वर्सेस कलेक्टिविटी।
यह विकल्प संबंधी दुविधा उन सामाजिक प्रतिमानों या पारस्परिक अपेक्षाओं पर निर्भर करती है जो कर्ता के निजी स्वयं के हितों की पूर्ति के लिए प्रयत्नों को वैध परिभाषित करते हैं। उदाहरण, एक दुकानदार अपनी वस्तुओं को बढ़ा चढ़ाकर उसके गुणों को बताता है ताकि उसकी वस्तुएँ बिक जाएँ। उसका ऐसा करना स्वयं केंद्रित विकल्प के अनुरूप कहलाता है, ठीक है? तो फ्रेंड्स, जो स्वयं केंद्रित यानी कि जो इंसान कोई काम कर रहा है तो वो अपनी अच्छाई के लिए, मतलब अपने अच्छे के लिए सोच कर, अपने भले के लिए सोच कर अगर झूठ बोल रहा है या बहुत ज़्यादा ऐसी चीज़ें कर रहा है जिससे उसका फ़ायदा हो जाए, तो वो स्वयं केंद्रित के अंतर्गत आता है, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे समूह केंद्रित, समूह के बारे में सोचकर अप, आ, कोई काम किया जाता है तो उसको हम समूह केंद्रित कहते हैं। कैसे, वो हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, क्योंकि वीडियो फिर बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाती है, फिर वो आपको समझ में नहीं आती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी बहुत भी हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ अपना कमेंट करके ज़रूर जाइएगा। आपका हर एक कमेंट मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आती है, आपके लिए हेल्पफुल है, तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाइए। ऐसे ही और नेक्स्ट वीडियो आपको मिलती रहेंगी, नोटिफिकेशन मिलता रहेगा अगर आप चैनल सब्सक्राइब करते हैं तो। और मेरे चैनल पर बहुत सारी प्लेलिस्ट बनी हुई हैं, वहाँ जाके आप इजीली ये सारी वीडियोस देख सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आती है तो अपने फ्रेंड्स के साथ और भी लोगों के साथ शेयर कीजिए ताकि और लोगों तक ये वीडियो पहुँचे। तो सभी को यूजीसी नेट के लिए बहुत बहुत बेस्ट विशेज़ हैं और अपनी अच्छे से तैयारी कीजिए, अपना ध्यान रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.